मशहूर Actor Sahil Khan को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। जी हां, एक्टर को लेकर एक बड़ी खबर है। एक्टर पर मुसीबत आ पड़ी है। जी हां, आपको बता दें कि Actor Sahil Khan को महादेव बेटिंग ऐप मामले में मुंबई पुलिस एसआईटी ने हिरासत में ले लिया है। खबर है कि actor Khan the line book app नाम के एक सट्टेबाजी ऐप से जुड़े हुए थे, जो महादेव बेटिंग ऐप नेटवर्क का भी हिस्सा है। मामले में पहले मुंबई पुलिस ने एसआईटी ने उनसे पूछताछ की थी। खबर है कि Actor Sahil Khan ने जमानत के लिए कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाया था, लेकिन उनकी जमानत खारिज कर दी गई है। आपको बता दें कि महादेव बेटिंग ऐप मामले में अब कई एक्टर्स का नाम सामने आ चुका है। वहीं अब इस लिस्ट में Sahil Khan का भी नाम शुमार हो गया है। एक्टर को छत्तीसगढ़ में हिरासत में ले लिया गया है। खबर है कि Actor Sahil Khan को छत्तीसगढ़ से मुंबई लाया जा रहा है। जी हां, Actor Sahil Khan पर लाइन बुक ऐप को प्रमोट और उनके इवेंट अटेंड करने का आरोप लगा है। लाइन बुक को प्रमोट करने के बाद उन्होंने बतौर partner Lotus book 24/7 app launch किया है। खबर है कि Actor Sahil Khan ऐप को बढ़ावा देने के लिए अपने रोप का इस्तेमाल करते थे। जी हां, Actor Sahil Khan सेलिब्रिटी को बुलाते थे और ग्रैंड पार्टी का आयोजन करते थे। फिलहाल मुंबई पुलिस इस मामले की पूरी तरीके से जांच कर रही है। खबर है कि जल्दी पुलिस केस में कई और बड़े पहलुओं को सामने ला सकती है। इससे जुड़ी और ज्यादा अपडेट के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल MCs news official के साथ। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।